आज मैं आपके लिए एक बेहतरीन ब्रेकफास्ट लेके आई हूँ। अगर आप इसको बनाएँगे ना तो मैं गारंटी देती हूँ, अगर आपके घर पे मेहमान आए हों तो आप उनको भी ये बना के खिलाएँगे ना तो आपकी तारीफ़ करेंगे और बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए देख लेते हैं।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Renu the kitchen channel पे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही बढ़िया नाश्ता। इसको आप ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा, बच्चों को भी काफ़ी पसंद आने वाला है, तो जरूर देखिएगा। चलिए देख लेते हैं फटाफट से। उससे पहले सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन जरूर दबाइएगा। तो चलिए देख लेते हैं।
तो आइए, सबसे पहले हमने क्या किया है, चावलों को भिगो के रख दिया था मैंने। ये कम से कम पाँच से छः घंटे पहले मैंने इनको भिगो के रख दिया था। आ, उसके बाद इनको हम दो तीन बार धो लेंगे और धोने के बाद इनको जब साफ़ पानी नहीं हो जाए तब तक इसको धोएँगे। फिर क्या करेंगे, एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे हम और जो ये चावल हैं उनको हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद फिर हम इसमें अपनी डालेंगे आलू। और आलू यहाँ पे मैंने बॉईल लिए हैं, आलू उबले हुए हैं और ठंडे हो गए हैं। उसके बाद इसको हम इसमें डालेंगे, गर्म नहीं डालें। अब डालने के बाद इसको देखिए मैंने एक पेस्ट बना लिया है, तो मैं चम्मच से आपको दिखाऊं कितना इस तरीके का हमें इसका पेस्ट चाहिए। ये देखिए कैसे रिबन जैसा हो रहा है ना, बस इस तरीके का। अब क्या करेंगे, एक बाउल में इस बैटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे हम। ये देखिए ऐसे, तो यहाँ पे इसको हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं सारे बैटर को। और काफ़ी हेल्दी रहता है, बच्चों को काफ़ी पसंद आने वाला है, ये मेरी गारंटी है। और थोड़ा सा पानी डाल के इसको थोड़ा सा पतला कर लेते हैं, बहुत थिक है ये। तो इसको अच्छे से मिला लेंगे हम, एक जैसा कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो इस टाइम पे हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। फिर इसमें मैं डाल दूँगी ओरिगेनो। इससे क्या होगा, हमारा जो नाश्ता बना रहे हैं ना काफ़ी टेस्टी बनेगा बच्चों को, और एक्स्ट्रा भी इसमें टेस्ट काफ़ी बढ़िया आएगा। और आधी चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और एक बारीक कटी हुई प्याज डाल दी है मैंने। और फिर इसके बाद बारीक कटा हुआ एक टमाटर डाल दिया मैंने इसमें। और फिर इसमें हम डालेंगे स्वीट्स कॉर्न डालेंगे। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो स्वीट्स कॉर्न स्किप भी कर सकते हैं। इसमें आप शिमला मिर्ची भी डाल सकते हैं अपने मुताबिक। बाकी की सब्जियां जो आपको अच्छी लगती हैं, बच्चों को अच्छी लगती हैं, वो आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें मैंने डाल रही हूँ मूंगफली। ये मूंगफली रोस्टेड है, इनको मैंने कूट लिया है। और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हम बढ़िया सा रख तड़का लगाएंगे इसमें। तो यहाँ मैंने तड़के के लिए इसमें तेल गरम कर लिया है। और फिर जब ये तेल गरम हो जाएगा तब इसमें मैं बारीक वाली राई डालूँगी। और राई डालने के बाद जब ये राई कड़क जाएगी उसके बाद मैं इसमें कड़ी पत्ते डाल दूँगी। कड़ी पत्ते डालने के बाद गैस को बंद कर देंगे और बढ़िया सा इसमें लगाएंगे तड़का, जो कि ये नाश्ता बनाएंगे तो खाने में काफ़ी यमी लगेगा और बच्चों को एक्स्ट्रा टेस्ट मिल जाएगा। बच्चों को वैसे भी कुछ ना कुछ अलग खाने की इच्छा होती रहती है। अब यहाँ मैंने रख लिया है पैन। पैन जब तक गर्म हो रहा है मैंने ये बाउल में थोड़ा सा डालेंगे खाना सोडा।
ये देखिए, आधी से भी आधी चम्मच डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं डालना है। और फिर इसको डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। और अच्छे से जब ये मिक्स हो जाएगा तब यहाँ पे हम पैन में रखा है जो, उसमें हम थोड़ा सा डालेंगे ऑयल। तो यहाँ पे हम ऑयल डाल देंगे। तो अच्छे तरफ चारों तरफ से ऑयल को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे हम पैन को। ऑयल डालने के बाद जो हमने अपना बैटर रेडी किया है उसको इसमें ऐड करेंगे, इसमें डालेंगे और फैलाएंगे। ये देखिए, तो बड़ी ही आसानी से ये फैल जाएगा और बहुत ही आसानी से बनके भी रेडी होगा और इतना सॉफ्ट बनेगा ना ये और इतना टेस्टी बनेगा कि आप हफ्ते में तीन से चार बार नाश्ते में इसी को खाना पसंद करेंगे। और या आपके घर में मेहमान आ जाएंगे तो ये आप उनको बना के खिला सकते हैं। अब इसको ढक के हम धीमी आंच पे पकने देंगे। तो यहाँ पे खोल के देखते हैं हम, तो अभी पका नहीं है ये। अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें ऊपर से ऑयल डाल देंगे जिससे ये थोड़ा पक जाएगा, तो सही रहेगा। ऊपर से ऑयल डालेंगे हम तो अच्छे से पक जाएगा ऊपर से। इसको ढक के दोबारा से रख देते हैं हम। तब खोल के देखते हैं, चलिए आइए। तो ये देखिए ऊपर से अच्छे से पक चुका है, हमने तेल डाल दिया था ऊपर से। अब इसको हम पलटेंगे, तो मैं आपको पलट के दिखाती हूँ। नाइफ़ की सहायता से इसको उठाएंगे ऐसे और फिर इसको इस तरीके से हम पलट लेंगे आसानी से। ये देखिए तो कितना बढ़िया कलर आया है और इतना क्रिस्पी बनेगा ना ये ऊपर से कि मैं आपको बता नहीं सकती। अब ऊपर से इसमें साइड से हम ऑयल डाल देंगे चारों तरफ, जिससे ये अच्छे से सिक जाएगा और इस तरीके से पैन में हम इसको सिकने देंगे। ऊपर से क्रिस्पी बनेगा और अंदर से सॉफ्ट बनेगा ये आपका नाश्ता। तो ढक के हम इसको दूसरी तरफ भी अच्छे से सेक लेते हैं। तो ये दूसरी तरफ भी अच्छे से सिक चुका है। तो अब इसको हम आपको पलट के दिखाते हैं। ये देखिए तो कितना बढ़िया सिक रहा है, अभी सिका नहीं है तो इसको थोड़ी देर और सेक लेते हैं जिससे ये क्रिस्पी हो जाए। तो ये देखिए थोड़ी देर और सेक लिया हमने। अब इसको हम निकाल लेते हैं अपने प्लेट में। गर्मा गर्म ये इसको खाने के लिए रेडी है। तो चलिए पहले तो हम निकाल लेते हैं इसको, आपको प्लेट में कर दिखाते हैं रख के, गार्निश करते हैं बढ़िया अपनी प्लेटिंग की। ये देखिए तो दूसरा भी मैं कुछ इसी तरीके से बना के रेडी कर लेती हूँ पहले तो। तो यहाँ पे देखिए ये दूसरा भी रेडी है हमारा बढ़िया सा नाश्ता। तो ये देखिए देखने में लग रहा है ना यमी, तो इसको और भी यमी बनाते हैं हम, बीच में से कर देते हैं कट। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से हम इसको कट करेंगे और ये हमारा नाश्ता बनके रेडी हो गया है। और मैं आपको इसको तोड़ के दिखाऊं, ये देखिए अंदर से कितना टेस्टी लग रहा है, कितना बढ़िया लग रहा है। आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख के रख सकते हैं, बच्चों को काफ़ी पसंद आएगा। ये देखिए तो यहाँ पे इसको हम रख देते हैं। ये देखिए हमारा नाश्ता बनके रेडी हो गया है। देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हुआ है। तो आप सभी और इसको मैं गार्निश के लिए ऊपर से टमाटो केचप से गार्निश कर देती हूँ। हालांकि ये बिना टमाटो केचप के भी ये नाश्ता ऐसा बनाया कि आप इसको बिना किसी चटनी या सॉस के खाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा लगेगा। लेकिन इसको गार्निश के लिए मैं कुछ ऐसा रेडी कर देती हूँ। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.